Hi viewers, हम नुसा पेनिडा से वापस सानूर पोर्ट पहुंच गए हैं। चलिए अब हम चलते हैं Seminyak और Kuta की तरफ। Kuta Seminyak बाली के सबसे ज़्यादा विकसित इलाकों में से एक हैं, या फिर यूँ भी कह सकते हैं कि Kuta तथा Seminyak बाली के मोस्ट टूरिस्टी सिटी हैं। सबसे ज़्यादा होटल्स, कैफ़ेज़, रेस्टोरेंट्स तथा क्लब्स आदि यहीं पर स्थित हैं, इसलिए सबसे ज़्यादा ट्रैफिक जैम भी यहीं पर लगते हैं। हम लोग Seminyak में दो रात के लिए रुकेंगे और वहीं से इस पूरे इलाके को एक्सप्लोर करेंगे। और यह लेफ़्ट में बाली का एक बहुत ही फेमस मॉल बाली गैलेरिया है। यह Kuta में सिम्पांग देवा रुचि मॉन्यूमेंट के पास लोकेटेड एक फैमिली मॉल है। यहाँ आप ईटिंग, शॉपिंग, प्लेइंग, गेमिंग बात क्या हर तरह की एंजॉयमेंट कर सकते हैं। इसके main activity centre the dome में कोई ना कोई कार्यक्रम होता ही रहता है। एंड व्यूअर्स, ये हम पहुँच गए हैं Krishna Oleh Oleh स्टोर में। यहाँ से आप एक ही जगह से, एक ही छत के नीचे से वाजिब व फिक्स्ड प्राइस पर सोवेनियर्स, मेमेंटोज व अन्य बालिनीज गुड्स की शॉपिंग कर सकते हैं। एक ही छत के नीचे इतनी ज़्यादा वैरायटी वाला यह बाली का सबसे बड़ा स्टोर है और यहाँ पर किसी भी तरह की कोई बार्गेनिंग या चीटिंग आपको नहीं मिलेगी। और हाँ, Kuta, Seminyak and Denpasar area में इनके और भी कई स्टोर हैं। रेट्स भले ही चीपेस्ट नहीं हैं, पर सामान की क्वालिटी अच्छी है। यह स्टोर जिसमें हम गए थे Kuta में लोकेटेड है, सनसेट रोड नंबर अठासी पर।
Jalan Tol Bali Mandara.
Bali Mandara. This is the tollway, madam. The connecting to the Nusa Dua area.
और यह नुसा दुआ अपने बड़े बड़े लग्जूरियस रिजॉर्ट्स के लिए भी बहुत फेमस है।
महाभारत व रामायण की गाथाओं से जुड़े ऐसे विशालकाय मॉन्यूमेंट आपको लगभग हर चौराहे पर दिखाई दे जाएंगे। यह Kuta की सेंटर मार्केट है। बाली में hotel check in time two P M है। सो, अभी हम Kuta की एक और शानदार मॉल बीच वॉक में जा रहे हैं। Beach walk mall Kuta beach पर लोकेटेड है, ठीक Kuta बीच के एंट्री गेट के पास। और ये सामने दिखाई दे रहा है बाली का फेमस Kuta बीच। और ये आ गई बीच वॉक। अरे ये तो वाकई में कैप्टिवेटिंग है। चलिए अंदर चलते हैं।
खुशबू देखना कितनी अच्छी है। कैंडी की इतनी वैरायटी तो आज तक पूरी लाइफ में नहीं देखी जितनी यहाँ सजा रखी है।
चलो एक ले लेते हैं।
जीना इसी का नाम है।
Kuta Seminyak में हर बजट के होटल्स आपको मिल जाएंगे। थ्री स्टार कैटेगरी के होटल्स का रेंट लगभग दो से तीन हज़ार रुपये के आसपास रहता है। It's better to book the hotel with breakfast, क्योंकि यहाँ के होटल्स में ब्रेकफास्ट में अक्सर काफ़ी वैरायटी रहती है और यह इकोनॉमिकल भी रहता है। हमने Seminyak में होटल होरिसन Seminyak बुक किया है। ये सामने लेग्यान बीच का एंट्री गेट दिखाई दे रहा है। हमारा होटल Seminyak मार्केट में लोकेटेड है। लीजिए, ये आ गया हमारा होटल, होटल होरिसन। लग तो अच्छा रहा है। Let's have a look.
कैसा लगा three thousand I N R per day पर? कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बालिनीज कल्चर नूतन व पुरातन संस्कृति का एक अद्भुत संगम है। यहाँ की एज ओल्ड परंपराओं ने मॉडर्न कल्चर को कुछ ऐसे आत्मसात किया है that both go hand in hand like twin sisters. ये चांगू है, most congested area of Bali, सबसे ज़्यादा जाम यहीं लगते हैं। Now we are entering to Tanah Lot temple area. Tanah Lot temple के पास आकर सड़क काफ़ी वाइड हो जाती है। सामने ही ऑन रोड टिकट काउंटर है। Tanah Lot temple का यह सोवेनियर बाज़ार मेनली टूरिस्ट्स के ऊपर ही डिपेंडेंट है। Literally Tanah Lot means land in the sea. Tanah Lot temple is one of the seven prominent sea temples of Bali. These temples were constructed some five hundred years ago, mainly along the southwestern coast of Bali. विदेशी टूरिस्ट्स के लिए Tanah Lot temple complex में एंट्री फी पचहत्तर हज़ार I D R पर पर्सन है, but non Balinese are not allowed to climb the staircase of the temple. They are allowed only to enter in the temple complex. Tanah Lot temple की क्लिफ से इंडियन ओशन में अस्त होते सूर्य का एक नयनाभिराम दृश्य। A local Balinese veg snack. ये हम Seminyak में पंजाबी तड़का नामक इंडियन रेस्टोरेंट पर डिनर के लिए रुके हैं। आइए अंदर चलते हैं। नमस्ते जी, नमस्ते। बाली के Kuta, Seminyak तथा उबुद जैसे टूरिस्टी शहरों में आपको काफ़ी इंडियन रेस्टोरेंट व कैफ़े आदि मिल जाएंगे, जहां आप अपनी इंडियन फूड की क्रेविंग को शांत कर सकते हैं। लेकिन ध्यान रहे, इंडियन रेस्टोरेंट्स में खाना थोड़ा महंगा हो सकता है। Thank you for nice food. Shiv Sagar pure veg restaurant. और ये आ गया Kailash Parbat pure vegetarian restaurant. And viewers, ये है हमारे होटल होरिसन का रेस्टोरेंट।
सुबह सुबह बीच की ओर जा रहे हैं, देख लीजिए, अगर आपका मन है तो you can also join us. ये Seminyak का Double six beach है। बीच एकदम रोड के साथ ही सटा है। यहाँ कोई सीढ़ियाँ उतरने की ज़रूरत आपको नहीं है। And beach is well maintained. रेतीला तट होने तथा यहाँ पर लहरों का वेग ज़्यादा तेज न होने के कारण यह बीच सर्फिंग सीखने तथा कयाकिंग के लिए काफ़ी सूटेबल है। वह दूर आप जो स्टैचू देख रहे हैं वह बाली ही नहीं बल्कि इंडोनेशिया की सबसे बड़ी स्टैचू है गरुड़ा विष्णु की। यह स्टैचू जी डब्ल्यू के पार्क में उलुवातु एरिया में लोकेटेड है। सुबह सुबह बीच पर यदि एक्सरसाइज करने को मिल जाए तो उसका भी अपना ही एक अलग आनंद है। ये है बाली का फोक म्यूजिक और ये रहे हमारे म्यूजिशियन साहब। मैंने सोचा आप भी मिल लें। You can immerse yourself in Balinese culture with a variety of complimentary dress-ups from Hotel Horison Seminyak. Pandawa Beach is the most beautiful, well-developed and well-maintained beach of Bali. Today, we will first go to Pandawa Beach and then spend our evening exploring the vast grounds of Uluwatu Temple and enjoying Kecak dance. We are crossing from the back side of G W K Park. This Garuda Vishnu statue is so grand that you can see it from almost anywhere in Bali. Platform सहित इस स्टैचू की ऊंचाई लगभग चार सौ फुट है और जी डब्ल्यू के पार्क की फुल डे एंट्री टिकट है एक लाख बीस हज़ार इंडोनेशियन रुपीस। यदि आप स्टैचू के टॉप फ्लोर तक भी जाना चाहते हैं तो फिर I D R तीन लाख की टिकट लेनी पड़ेगी। लगभग डेढ़ सौ एकड़ में फैले इस पार्क में घूमने के लिए बैटरी ऑपरेटेड कार की सुविधा भी है, जिसका चार्ज अलग से रहता है। रोड बड़ी सुंदर आ गई है। लेफ्ट में ये जो डेकोरेशन देख रहे हैं इसका मतलब है कि यहाँ शादी या फिर कोई बड़ा फैमिली फंक्शन चल रहा है। ये गेट और ये स्टैचू वगैरह देखकर लगता है कि पांडवा बीच पास में ही है। लो आ गया मेन एंट्री गेट और टिकट सेंटर। व्यूअर्स, अब हम कोई कमेंट्री नहीं करेंगे, आप बस हमारे कैमरे के लेंस से इस बीच की खूबसूरती को एंजॉय कीजिए।
यहाँ से आप पूरे पांडव बीच का एक विहंगम दृश्य अपने कैमरे में कैद कर सकते हैं, पर ये पार्किंग लॉट वाले थोड़ी फी ज़रूर लेते हैं। सड़क के साथ लगते पहाड़ में पांडवों की प्रतिमाएं कार्व की गई हैं।
देख रहे हैं totally untouched natural beauty. Jet skiing तथा पैराग्लाइडिंग के लिए भी Pandawa beach काफ़ी फेमस है। बीच शैक्स के आगे बनी पक्की ट्रेल पर आप बीच वॉक का आनंद भी ले सकते हैं। कभी पूरी तरह सेक्लूडेड माना जाने वाला Pandawa beach आज बाली के बेस्ट बीचेज में शुमार है। देख रहे हैं कैसे भर भर के टूरिस्ट आ रहे हैं। व्यूअर्स, चलिए अब हम चलते हैं Uluwatu Temple की ओर।
Uluwatu Temple ऐन समुद्र के किनारे एक क्लिफ पर बना है।
काफ़ी बड़ा कॉम्प्लेक्स है, घूमने हेतु काफ़ी समय चाहिए,
यहाँ का रामायण की गाथा पर आधारित केचक नृत्य काफी प्रसिद्ध है।
पर हमें उसकी टिकटें नहीं मिल पाई हैं। उलुवातु में केचक डांस के दो शो होते हैं, पर आज दोनों शोज की टिकटें हमारे पहुंचने से पहले ही बिक चुकी थी। शो की टिकट लगभग आठ सौ I N R पर पर्सन है। वो सामने ओपन एयर थिएटर है जहां केचक डांस के शोज ऑर्गेनाइज होते हैं। Uluwatu Temple क्लिफ से इंडियन ओशन का एक पैनोरामिक व्यू है ना, एकदम साफ नीला समंदर। ऐसी स्वच्छ जलराशि और कहीं देखी हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा।
पर सावधान, यहाँ के बंदर बड़े शरारती हैं। आपके स्पेक्स व मोबाइल को विशेष तौर पर खींच कर ले जा सकते हैं।
हमारे सामने ही तीन चार लोगों के तो ले ही गए थे और उनमें एक हमारा भी था। See, these people are trying to recover the specs.
अब चाहे स्पेक्स हों या मोबाइल, यदि बंदर महाराज एक बार ले गए तो ज़्यादातर चांसेस तो यही हैं कि वो उसका पोस्टमार्टम तो करके ही छोड़ेंगे। और वो सामने जो ट्रेल जा रही है वो उलुवातु क्लिफ की ओर जा रही है। वहाँ से आप इंडियन ओशन में अस्त होते सूर्य के अद्भुत दृश्य का आनंद ले सकते हैं। Uluwatu temple को अच्छी तरह से एक्सप्लोर करने के लिए कम से कम दो तीन घंटे का समय ज़रूरी है। और Uluwatu temple को हम बाली भ्रमण का एक मस्ट सी स्पॉट कहें तो कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी। पार्किंग देख रहे हैं कितनी बड़ी है। बाली भ्रमण का लास्ट डिनर कैलाश पर्वत पर करेंगे। आइए अंदर चलते हैं। नमस्ते नमस्ते, thank you, good ambience. So viewers, आज हमारा बाली में लास्ट डे है, पर आज हम कुछ देख नहीं पाएंगे क्योंकि फ़्लाइट मॉर्निंग की है। अभी हम आईगुस्ती नगुरा राय इंटरनेशनल एयरपोर्ट की ओर जा रहे हैं। जैसा कि मैंने पहले भी बताया था, कर्नल आईगुस्ती इंडोनेशियाई मुक्ति संग्राम के एक महान योद्धा थे जो डचों के खिलाफ लड़ते हुए शहीद हो गए थे। व्यूअर्स, जब तक हम एयरपोर्ट पहुंचते हैं, क्यों ना हमारी सिक्स नाइट व सेवन डेज़ की ट्रिप में हुए टोटल खर्च की डिटेल्स डिस्कस कर लें। वैसे हम जल्दी ही बाली की कंप्लीट आइटनरी पर एक स्पेशल एपिसोड भी अपलोड करेंगे, जिसमें हम वे सभी पॉइंट डिस्कस करेंगे जो ट्रिप के एंजॉयमेंट को बरकरार रखते हुए उसके बजट को कम कर सकें। चार लोगों के सात दिन के कुल खर्च का विवरण इस प्रकार है। Number one, flight tickets, direct flight at the rate of forty nine K per person, one lakh ninety six thousand. Number two, visa at the rate of twenty five hundred, ten thousand. Hotel accommodation for six nights, forty thousand. Number four, food expenses, twenty three thousand. Number five, taxi expenses, twenty seven thousand. Number six, fast boat to Nusa Penida, six thousand. Number seven, entry tickets, ten thousand. Number eight, SIM card, one thousand. And number nine, miscellaneous expenses, three thousand. Total हो गया तीन लाख सोलह हज़ार रुपये, सेवेंटी नाइन थाउजेंड पर पर्सन। इसमें ए टी वी राइड तथा स्विंग्स का खर्चा मैंने शामिल नहीं किया है, जो कि पंद्रह सोलह हज़ार रुपये था, और साथ ही शॉपिंग का खर्चा भी शामिल नहीं है। और यदि आप स्टॉप ओवर वाली फ़्लाइट लेंगे तो कॉस्ट कुछ और कम हो जाएगी। ये हम एयरपोर्ट पहुंच गए हैं।
ये मिस्टर टॉबी हैं।
Yes.
ये वैसे तो हमारे टैक्सी ड्राइवर रहे बाली के एक सप्ताह के हमारे टूर के दौरान, पर एंड तक आते आते he just like my younger brother and he has won my heart.
<laughs> Okay, thank you.
Thank you Toby, thank you for everything you have done.
Thank you, thank you, thank you, thank you so much for thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Airport कोई ज़्यादा बड़ा नहीं है, हमारे दिल्ली एयरपोर्ट वाले टर्मिनल्स की तरह यहाँ ज़्यादा चलना नहीं पड़ता। ये बाली ड्यूटी फ्री बेशक है, पर याद रखना ये बाज़ार महंगा है, फिर ये मत कहना कि बताया नहीं। सो फ्रेंड्स, बाली के इस एपिसोड को हम यहीं समाप्त करेंगे। जल्द ही हम फिर मिलेंगे। तब तक आप आसमां से बाली द्वीप के विहंगम दृश्यों का आनंद लीजिए। Bye bye, have a good day and take good care of your family. In the end, just a simple question. How many islands are there in Indonesia? hundred plus, one thousand plus, ten thousand plus or sixteen thousand plus? Please give your answer in the comments box.